नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की वीडियो केवल डिफेंस के एग्जाम्स जैसे army, air force, navy, RPF, CRPF, CISF, ITBP, SSB, BSF and other defence exams को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। अगर आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए इस वीडियो में एक एक प्रश्न महत्वपूर्ण है और आपको यह वीडियो एंड तक देखनी चाहिए। और चैनल में और एग्जाम में निश्चित सफलता प्राप्त करने के लिए हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों ये वीडियो जो है, जो डिफेंस की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो करने वाले ज़रूर देखें, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो ये डिफेंस की जो वीडियो है इसमें केवल दस क्वेश्चन हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों आज की वीडियो का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, पांच रंग का झंडा किस देश का है? ऑप्शन ए है आपका पुर्तगाल, ऑप्शन बी है दोस्तों आपका नेपाल, एंड क्वेश्चन नंबर वन का आपका ऑप्शन सी है दोस्तों बांग्लादेश, एंड आपका ऑप्शन डी है हमारा भारत। तो आपको बताना है कि पांच रंग का झंडा किस देश का है। ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए पुर्तगाल। तो पांच रंग का झंडा किस देश का है? पुर्तगाल का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर टू, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी स्थित है। राष्ट्रीय रक्षा अकादमी से आप क्या समझते हैं? मतलब यह है नेशनल डिफेंस एकेडमी। तो राष्ट्रीय रक्षा अकादमी में भारतीय भारत की तीनों सेनाओं की ट्रेनिंग होती है। तो दोस्तों भारत राष्ट्रीय रक्षा अकादमी यानी कि एनडीए और इसका फुल फॉर्म होती है नेशनल डिफेंस एकेडमी, कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है आपके देहरादून, चेन्नई, खड़गवासला और नागपुर। तो दोस्तों यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा जो नेशनल डिफेंस एकेडमी यानी कि राष्ट्रीय रक्षा अकादमी है वो खड़गवासला में स्थित है। खड़गवासला कहाँ पर है? पुणे में। कभी कभी ऑप्शन में पुणे भी आ जाता है। और देहरादून भी यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है, तो देहरादून में हमारा I M है, इंडियन मिलिट्री एकेडमी। तो यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है। अगर राष्ट्रीय रक्षा अकादमी की बात हो रही है तो वो खड़गवासला पुणे में स्थित है। तो क्वेश्चन नंबर टू का correct answer option C Khadakwasla. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, फिलीपींस की राजधानी का नाम क्या है? फिलीपींस की राजधानी का नाम क्या है? ऑप्शन ए है आपका option A Shillong Seoul, option B Manila, option C Tokyo and दोस्तों ऑप्शन डी आपका इनमें से कोई नहीं। तो फिलीपींस की राजधानी का नाम है दोस्तों मनीला। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी मनीला। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, अमेरिका की खोज किसने की? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हर एग्जाम में ज़्यादातर पूछा जाता रहता है। तो अमेरिका की खोज किसने की? ऑप्शन आपके हैं option A Columbus, option B Vasco da Gama, option C Marco Polo and option D इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों अमेरिका की खोज की थी वो की थी दोस्तों हमारे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कोलंबस। अमेरिका की खोज की थी कोलंबस ने।
तो क्वेश्चन नंबर फोर का correct answer option A Columbus. तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, कश्मीर घाटी का मुख्य शहर है। कश्मीर घाटी का मुख्य शहर कौन सा है? तो दोस्तों कश्मीर घाटी का मुख्य शहर है, ऑप्शन हैं आपके Pathankot, option B Srinagar, option C Kupwara and option D इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि पठानकोट तो पंजाब में स्थित है, तो ये कश्मीर घाटी का मुख्य शहर हो ही नहीं सकता। तो यहाँ पर कश्मीर घाटी का जो मुख्य शहर है वो है श्रीनगर। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी श्रीनगर। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो को से वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं अपने चैनल पर इसी तरह से जनरल नॉलेज, CurrentAffairs और जॉब नोटिफिकेशंस लेकर आता रहता हूँ। तो दोस्तों ये बहुत ही काम का चैनल है आपके आने वाले फ्यूचर के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपसे किसी भी इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो। तो दोस्तों इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो आप डिस्क्रिप्शन से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और पीडीएफ को डाउनलोड करने का कोई भी आपका चार्ज नहीं होगा, बिल्कुल फ्री पीडीएफ हमारे चैनल द्वारा उपलब्ध कराई जाती है। तो दोस्तों ये जो आज की वीडियो में दस क्वेश्चन हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। ये क्वेश्चंस आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक हैं, क्योंकि ये क्वेश्चंस वही हैं जो किसी न किसी डिफेंस एग्जाम में आ चुके हैं। तो ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों आपके एग्जाम्स के लिए। तो उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा और चैनल को शेयर भी, सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आपकी स्क्रीन पे, हास्य गैस कौन सी है? मतलब हंसने वाली ऐसी गैस कौन सी जिससे आदमी हंसता रहता है, मतलब तो इसको बोलेंगे हम हास्य गैस कौन सी है। तो ऑप्शन है आपके carbon dioxide, option B sulphur dioxide, option C hydrogen peroxide and option D है आपका नाइट्रस ऑक्साइड। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी नाइट्रस ऑक्साइड। तो नाइट्रस ऑक्साइड दोस्तों जो गैस है वो हास्य गैस कहलाती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर सेवन, रासायनिक ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है। रासायनिक ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है डायनेमो से, ऑप्शन बी है आपका विद्युत मोटर से, ऑप्शन सी है दोस्तों आपका विद्युत सेल से एंड दोस्तों आपका ऑप्शन डी है मानव शरीर। तो रासायनिक ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है। तो यहाँ पे रासायनिक ऊर्जा जो है वो यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है मानव शरीर से। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी मानव शरीर। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर एट, एसआई पद्धति में बिजली की इकाई है। एसआई पद्धति में बिजली की इकाई क्या है? तो ऑप्शन है आपके option A ampere, option B coulomb, option C ohm और ऑप्शन डी म्यू। तो आपको बताना है कि एसआई पद्धति में बिजली की इकाई क्या है।
तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए एम्पियर। तो दोस्तों ऐसे पद्धति में बिजली की इकाई है एम्पियर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, पीलिया शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? पीलिया शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए यकृत, ऑप्शन बी गुर्दा, ऑप्शन सी फेफड़े एंड ऑप्शन डी है दोस्तों आपका तंत्रिका तंत्र। तो दोस्तों पीलिया जो है वो शरीर के यकृत को डैमेज कर देता है, मतलब प्रभावित करता है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए यकृत। Next and last last question है हमारा आज का इस वीडियो का क्वेश्चन नंबर टेन, निम्न में से कौन सी गैस वातावरण को प्रदूषण नहीं करती है? निम्न में से कौन सी गैस वातावरण को प्रदूषित नहीं करती है? तो ऑप्शन हैं आपके option A carbon dioxide, option B carbon monoxide, option C oxygen and option D sulphur dioxide. तो इनमें से कौन सी गैस है जो वातावरण को प्रदूषित नहीं करती है? तो दोस्तों वो गैस है ऑक्सीजन। बाकी तीनों की तीनों गैसें हैं जो वातावरण को प्रदूषित करती हैं। एक ऑक्सीजन गैस ऐसी है जिसकी ज़रूरत हर मनुष्य के लिए होती है, बिना ऑक्सीजन के कोई भी मनुष्य इस पृथ्वी पर जीवित नहीं रह सकता। तो क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर है option C oxygen. Oxygen gas वातावरण को प्रदूषित नहीं करती है। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने आपके लिए दस क्वेश्चन बता चुके हैं। ये दस के दस क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। ये किसी न किसी डिफेंस एग्जाम में पिछले दो साल के अंदर आ चुके हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं दोस्तों। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और व्हाट्सअप, फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम और जितनी भी सोशल मीडिया साइट्स है इस वीडियो के लिंक के लिए जो है उन पर शेयर करो, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स के लिए इस वीडियो से फ़ायदा हो सके और अपने एग्जाम्स को वो सफलतापूर्वक क्लियर करें। तो दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बता दिया करो, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मैं उम्मीद करता हूँ कि जिन लोगों ने ये वीडियो पूरी देखी है वो चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है दोस्तों, और मैं अपने चैनल पर इसी तरह से डेली वीडियोज़ लेकर आता रहता हूँ और उनके फ्री में पीडीएफ भी आपके लिए उपलब्ध कराए जाते हैं। तो दोस्तों THANX FOR WATCHING. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।